Hello Friends आज मैं आपको संस्क्रित के कुछ important सीड़े बताऊंगा संस्क्रित में डस्टे सबसे पहले हमें अनुवात करने को आते हैं इनको translations भोते हैं तो पहले बता देता हूं तो पुरुस के बारे में संस्क्रित में तीम ते रिखले के पुरुस होते हैं प्रतम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष अब इसमें कौन सी केडिगरी आती हैं? कैसे इनको डिवाइड करते हैं? देखें प्रतम पुरुष होते हैं इसको बोलते हैं साम, सौ, ते मध्यम होते हैं त्वं, युवाम, यूयम और उत्तम पुरुष में आते हैं अहम, आवाम, वयम मतलब लिखा क्या होता है? जब कभी वह इसके लिए मैं संस्वर दिखनी हैं साम यूज़ करेंगे इसी तरह वह दोनो तो और वे सब ते त्वं मतलब तुम, युवाम तुम दोनो यूयम तुम सब और इसी तरह उत्तम पुरुष मतलब आहम यानि कि मैं आहम हम दोनो और वयम हम सब अब दोस्तों इसको याद करना बहुत ही ज़रूरी है आप संस्क्रत में कभी भी आपके पास कोई इसको याद करना चाहिए थो ऑसा आजाते हैं इस तरीके से आप गलती इसके लिए दूसरा वीडियो आपको दूंगा जिसमें मैं लकार के बार में बताऊंगा पांस लकारे होती है इसमें मैं आपको एक्जामपल देखे केवल उसी से एक संधा रहा हूं जैसे अगर बात करने है जाना जाना को संस्क्रत में ज्याते हैं गम पांस और इसके लिए जो महारी पहली लकार होती हृँ लट लकार होती है लट लकार में डम के लिए क्या यूज करते हैं गच्छती गच्छता हा framework गच्छनती उसके बाद आता है गच्छसी गच्छता Becca Corby अब अगर आपको पूरुस पता है और यह लगार पता है तो आप बहुत आसादी पनवाद कर सकते हैं, तो ऐसे यह देखे? जैसे एक बहुत इसान सा सीधा सवा के लेते हैं वह जाता है अब देखना में वह के लिए क्या यूज़ करना है सब यहाँ पर देखेंगे अगर इस नम्बरिंग आप कर सकते हैं इसी तरह यहाँ पर नम्बर्स कर सकते हैं आप देखेंगे नाए अगर यहाँ पर नम्बर्स की पॉजिशन है वह को बोतेश सह तो इसके यहाँ पर नम्बर बवन पर गजन्या सभ गच्छती लिखेंगे सहगर गच्छती व्फ यह दोनों जाते हैं तौ गच्छता है वे सब जाते हैं, ते गच्छन्ति, मैं जाता हूँ, अहम गच्छामी, हम सब जाते हैं, वयम गच्छामा, तो इस तरीके से ये मैंने केवल लट लकार बताया, बाकी आप हमारा नेक्स्ट वीडियो देखेंगे, उसमें मैं बाकी लकार बताऊंगा, और उन लकारों को भी इ दिखा है युवाम पठ्था, पठ्था किसके लिए उस करते हैं, पढने के लिए, पठ्था दी चलता है, पठ्था कहां पर मिलेगा आपको यहां देखें, तो इसके मैंच होता होगा है, गच्छता, और यहां है युवाम, यानि कि तुम दोनों, हिंदियन वाद क्या गय हो जाता, क्योंकि यहां पर युवाम जो है, अगर आप यहां नंबर के साफ रियाद रखेंगे, तो पांचे नंबर पर है, तो इस तरीके से वाँ की गलत हो गया, तो अगर आपको गलती निकालने को आता है, या फिर इसके लिए सही सब्द भरने को आता है, कि इसके साथ आपको क्या लगाना चाहिए, तो आप इस तरीके से आसानी से पता कर सकते हैं, थैंक्यू फ्रेंड्स, इतना देखने के लिए, समझने के लिए, आगे के जितने भी वीडियो होंगे, इसमें हम आपको संस्कत के बारे में और भी इंपोर्टेंट चीजे बताएंगे, आप इन सभी वीडियो को जल्दी से जल्दी सबसे पहले प्राप्त करें, इसके लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन पर क्लिक करें, थैंक्यू